आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत है प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं प्रशांत सेंगर। सबसे पहले एक अपील। कोरोना वायरस के नए स्वरूप ओमिक्रॉन से चिंताएँ अभी खत्म नहीं हुई हैं। अतः श्रोताओं से अपील है कि वे सतर्क रहें और पूर्ण टीकाकरण करवाएँ। साथ ही 15 से 18 वर्ष के किशोरों और अन्य लोगों के टीकाकरण में भी मदद करें। सुरक्षित रहने के लिए कृपया इन तीन सरल उपायों का भी पालन ज़रूर करें। मास्क लगाएँ, दो गज की सुरक्षित दूरी बनाए रखें और हाथ और चेहरा साफ़ रखें। कोविड संबंधी किसी भी जानकारी और मार्गदर्शन के लिए राष्ट्रीय हेल्पलाइन नंबर शून्य एक एक दो तीन नौ सात आठ शून्य चार छः और एक शून्य सात पाँच पर संपर्क करें। और अब समाचार सुनिए। पहले इस बुलेटिन के मुख्य समाचार। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI ने हर क्षेत्र में नेतृत्व के लिए महिलाओं की सराहना की। प्रदेश में राष्ट्रीय पल्स पोलियो अभियान आज से शुरू, तीन दिन में एक करोड़ ग्यारह लाख बच्चों को खुराक पिलाने का लक्ष्य। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने यूक्रेन से लौट रहे प्रदेश के विद्यार्थियों से बात की, अधिकारियों को सभी उचित व्यवस्था करने के दिए निर्देश। और बैतूल ज़िले में स्व सहायता समूह की दीदियों ने पेश की बड़ी मिसाल, तीन महीने में उज्ज्वला योजना के छप्पन हज़ार सिलेंडर रिफिल कराए। और अब समाचार विस्तार से। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI ने हर क्षेत्र में मोर्चा संभालने के लिए देश की महिलाओं की सराहना की है। आकाशवाणी से मन की बात कार्यक्रम में राष्ट्र को संबोधित करते हुए प्रधानमंत्री ने कहा कि महिलाएँ विभिन्न क्षेत्रों में नई ऊंचाइयों पर पहुँच रही हैं और पुराने मिथकों को भी तोड़ रही हैं। प्रधानमंत्री ने कहा कि देश की बेटियाँ सेना में भी नई और बड़ी भूमिकाओं में अपनी ज़िम्मेदारी निभा रही हैं। उन्होंने कहा कि देश में करीब आधे स्टार्टअप में महिलाएँ ही निदेशक की भूमिका में हैं। श्री मोदी ने कहा कि देश में बेटे और बेटियों को समान अधिकार देते हुए विवाह की उम्र भी समान करने के प्रयास किए जा रहे हैं। उन्होंने कहा कि बेटी बचाओ, बेटी पढ़ाओ की सफलता से देश में लड़के लड़कियों के अनुपात में सुधार हुआ है। प्रधानमंत्री ने कहा कि स्वच्छ भारत अभियान के अंतर्गत महिलाओं को खुले में शौच से मुक्ति मिली है। उन्होंने कहा कि तीन तलाक जैसी सामाजिक बुराई का भी अंत हो रहा है। तीन तलाक के खिलाफ कानून लाने से देश में तीन तलाक के मामलों में अस्सी प्रतिशत की कमी आई है। प्रधानमंत्री ने कहा कि ये परिवर्तन इसलिए आ रहे हैं क्योंकि महिलाएँ अब खुद परिवर्तन और प्रगतिशील प्रयासों का नेतृत्व कर रही हैं। प्रधानमंत्री ने कहा कि राष्ट्रीय शिक्षा नीति में मातृभाषा में पढ़ाई पर ज़ोर दिया गया है। उन्होंने कहा कि पेशेवर पाठ्यक्रमों को भी क्षेत्रीय भाषाओं में पढ़ाने के प्रयास किए जा रहे हैं। श्री मोदी ने कहा कि वे चाहते हैं कि लोग अपनी मातृभाषा के गुणों के बारे में जानें और कुछ न कुछ अवश्य लिखें। प्रधानमंत्री ने कोरोना महामारी से संघर्ष में भारतीय वैज्ञानिकों की भी भूमिका की सराहना की। उन्होंने कहा कि उनके प्रयासों से ही स्वदेशी टीकों का निर्माण संभव हुआ। श्री मोदी ने शिवरात्रि और होली जैसे आगामी त्योहारों को वोकल फॉर लोकल के साथ मनाने का आह्वान किया।
मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने आज बच्चों को पोलियो से बचाव की दवा की खुराक पिलाकर राष्ट्रीय पल्स पोलियो अभियान का राज्य स्तरीय शुभारंभ किया। इस अवसर पर स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर प्रभुराम चौधरी भी उपस्थित रहे। इस अवसर पर श्री चौहान ने कहा कि पोलियो दिव्यांगता का सबसे बड़ा कारण है। उन्होंने कहा कि प्रधानमंत्री NARENDRAMODI के नेतृत्व में देश और प्रदेश को पोलियो मुक्त कराने का अभियान सतत जारी है। उन्होंने बताया कि कोई भी बच्चा पोलियो की दवा से वंचित न रहे और अगर हर बच्चे को ये दो बूंद ज़िंदगी की मिल जाएँ तो उनकी ज़िंदगी सुखी रहेगी और वो पोलियो से बच सकेंगे। गौरतलब है कि राष्ट्रीय पल्स पोलियो अभियान 27-28 फरवरी और 2 मार्च को आयोजित होगा। इस दौरान प्रदेश के शून्य से पाँच वर्ष आयु वर्ग के एक करोड़ ग्यारह लाख बच्चों को दो बूंद ज़िंदगी की खुराक दी जाएगी। देवास से हमारे संवाददाता ने बताया है कि वहाँ अभियान का शुभारंभ सांसद महेंद्र सिंह सोलंकी ने देवास जिला अस्पताल में बच्चों को पोलियो रोधी दवा पिलाकर किया। उधर रायसेन में जिला चिकित्सालय में सांची जनपद अध्यक्ष एस मुनियन तथा कलेक्टर अरविंद कुमार दुबे द्वारा बच्चों को पोलियो की खुराक पिलाई गई। बैतूल में पल्स पोलियो अभियान के तहत आनंदम आनंदम विभाग द्वारा रामनगर क्षेत्र में दो आंगनबाड़ियों में अभिनव प्रयोग किया गया। यह आंगनबाड़ी भाग तीन और आंगनबाड़ी भाग दो में पोलियो पिलाओ, ड्राई फ्रूट अथवा गुब्बारा पाव योजना की शुरुआत की गई। उधर गुना ज़िले में भी पल्स पोलियो अभियान का आज शुभारंभ किया गया। जिले में पंद्रह बूथों पर पोलियो की दवा पिलाई गई। खंडवा में जिला कलेक्टर ने महिला चिकित्सालय में पोलियो बूथ का शुभारंभ किया। वहीं सतना ज़िले में इस अभियान के तहत पाँच साल तक के तीन लाख इकसठ हज़ार पाँच सौ अस्सी बच्चों को पोलियो की दवा पिलाई जाएगी। बुलेटिन में अब वक्त हो चला है एक छोटे से अंतराल का।
कोविड 19 से बचाव और सुरक्षित रहने के तीन उपाय। मास्क लगाएँ, दो गज दूरी है जरूरी, सुरक्षित दूरी रखें, हाथ और मुँह साफ रखें।
ब्रेक के बाद एक बार फिर आप सभी का प्रादेशिक समाचारों में स्वागत है। ऑपरेशन गंगा के तहत यूक्रेन में रह रहे भारतीय नागरिकों को लेकर चौथी उड़ान बुखारेस्ट से नईदिल्ली के लिए रवाना हो गई हो गई है। विदेश मंत्री डॉक्टर एस जयशंकर ने एक ट्वीट में कहा कि इस उड़ान में एक सौ अंठानवे भारतीय नागरिक सवार हैं। इधर मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने यूक्रेन से लौट रहे मध्यप्रदेश के विद्यार्थियों से फ़ोन पर चर्चा की। इस दौरान श्री चौहान ने उनकी कुशल क्षेम जाने और दिल्ली में रेसिडेंट कमिश्नर को उनकी समुचित व्यवस्था करने के निर्देश दिए। बैतूल ज़िले में स्व सहायता समूहों की दीदियों ने तीन महीने में उज्ज्वला योजना के छप्पन हज़ार सिलेंडरों की रिफिलिंग कराकर एक बड़ा उदाहरण प्रस्तुत किया है। और जानकारी दे रहे हैं हमारे संवाददाता मयंक भार्गव।
पायलट प्रोजेक्ट के शुरुआती दौर में ही स्व सहायता समूह की दीदियों ने देश के प्रधानमंत्री श्री NARENDRAMODI की अति महत्वाकांक्षी उज्ज्वला योजना को बैतूल जिले में पुनर्जीवित कर दिया है। स्व सहायता समूह की चयनित सत्तर उज्ज्वला सखियों ने पायलट प्रोजेक्ट के तहत उज्ज्वला योजना के हितग्राहियों को मोटिवेट कर महज तीन माह में छप्पन हजार ऐसे गैस सिलेंडरों की रिफिलिंग करवाई, जिनकी रिफिलिंग योजना शुरू होने के लगभग छह वर्षों के दौरान एक बार भी नहीं हुई थी।
पायलट प्रोजेक्ट का क्रियान्वयन कर रही स्व सहायता समूह की सत्तर दीदियों को गैस सिलेंडर रिफिलिंग कराने में लगभग ढाई लाख रुपए का मुनाफा हुआ है। साथ ही गैस सिलेंडरों की रिफिलिंग शुरू होने से उज्ज्वला योजना के हितग्राहियों एवं एलपीजी कंपनियाँ भी लाभान्वित हो रही हैं। बैतूल से मयंक भार्गव।
और अब इस बुलेटिन के कुछ समाचार संक्षेप में। चित्रकूट में भारत रत्न नानाजी देशमुख की बारहवीं पुण्यतिथि के अवसर पर आज आयोजित दो दिवसीय संगोष्ठी के समापन सत्र में सतना सांसद गणेश सिंह ने अपने विचार प्रस्तुत किए। वीर क्रांतिकारी चंद्रशेखर आजाद के बलिदान दिवस पर आज देवास, खंडवा और अलीराजपुर जिलों में विभिन्न स्थानों पर उन्हें श्रद्धांजलि दी गई। मध्यप्रदेश जन अभियान परिषद के प्रदेश उपाध्यक्ष और राज्य मंत्री का दर्जा प्राप्त विभाष उपाध्याय ने कल आगरमालवा में कहा कि अब गाँवों के साथ साथ नगरीय क्षेत्रों में भी वार्ड समितियों का गठन किया जाएगा। शिवरात्रि महापर्व के मद्देनजर उज्जैन स्थित महाकालेश्वर मंदिर में दो मार्च को दोपहर की भस्म आरती के समय प्रातः दस बजे से दोपहर दो बजे तक मीडिया अथवा पत्रकारों को मंदिर में प्रवेश नहीं दिया जाएगा। और सतना जिले के नागौद सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र को एक्सरे मशीन की सौगात मिली है। विधायक नागेंद्र सिंह ने आज मशीन का शुभारंभ फीता काटकर किया। इस बुलेटिन में इतना ही। अंत में एक अपील, हमेशा ध्यान रखें, मास्क और दो गज की दूरी, हाथ धोना भी है जरूरी। नमस्कार।